So dear students, let us solve question number 10. Question number 10 कह रहा है a body is projected horizontally with 5 metre per second from h height. तो कुछ एच हाइट से एक बॉडी को 5 मीटर पर सेकेंड से हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्ट किया गया है, ठीक है, और इसको 8 सेकेंड्स लगते हैं ग्राउंड में आने में, ठीक है। इसकी कुछ ट्रेजेक्टरी ऐसी होगी और 8 सेकेंड्स में ये ग्राउंड पे आ जाती है, ठीक है। तो क्वेश्चन हमसे कह रहा है time taken to cover one fourth of height, तो ये नीचे आ रही होगी तो वन फोर्थ हाइट कवर करने में कितना टाइम लगेगा इसको। देखो जब भी कोई बॉडी आप ऊपर से इसको प्रोजेक्ट करते हो या इसको ड्रॉप करते हो, क्या करते हो, ड्रॉप करते हो। अभी तो मैंने क्या करा, इसको हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दी है। कौन सी वेलोसिटी दी है मैंने इसको, हॉरिजॉन्टल। तो इसकी वर्टिकल वेलोसिटी क्या है, इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी ज़ीरो है। तो वर्टिकल डायरेक्शन में तो ये फ्री फॉल ही कर रही है। अगर मैं किसी बॉल को ड्रॉप कर दूं इनिशियल स्पीड ज़ीरो से तो वो फ्री फॉल करेगी ना, उसको फ्री फॉल कहते हैं। तो ये भी <clears throat> जो ये वाला ऑब्जेक्ट है, ये भी तो, इसकी भी तो वर्टिकल स्पीड ज़ीरो है इनिशियल, तो ये भी वर्टिकल डायरेक्शन में एक तरीके से फ्री फॉल ही कर रही है। बस हॉरिजॉन्टल स्पीड दी थी उसलिए कुछ हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट हो रहा है इसका, ठीक है। तो जब फ्री फॉल में आप किसी बॉडी को एच हाइट से फ्री फॉल करवाते हो तो उसको नीचे आने में, एच हाइट से नीचे आने में कितना टाइम लगता है, root two h by g, इतना टाइम लगता है, ठीक है। अब क्वेश्चन अपन को क्या कह रहा है, <clears throat> time takes to cover first one fourth height, यानी कि एच बाई फोर आने पे, एच बाई फोर नीचे आने पे उसको कितना टाइम लगेगा, ये हमको पता लगाना है। तो सबसे पहले हम ये पता लगाते हैं कि इसकी टोटल हाइट कितनी है, है ना। तो टोटल हाइट अपन को मालूम नहीं है, अपन ने एच मान ली। टोटल टाइम अपन को पता है, टाइम ऑफ फ्लाइट इसका एट सेकेंड है। तो इसको सॉल्व करते हैं अपन, दोनों तरफ स्क्वायर करके, तो इधर आ जाएगा सिक्सटी फोर, ये रूट हट जाएगा यहाँ पे। तो एच के लिए सॉल्व करेंगे, एच आ जाएगा अपना थ्री ट्वेंटी मीटर। अब थ्री ट्वेंटी मीटर से अपन ने इसको ड्रॉप किया है, ठीक है। अब अपन को क्या निकालना है कि थ्री ट्वेंटी का, थ्री ट्वेंटी का जो फोर्थ पार्ट है, वन फोर्थ पार्ट है, वो कवर करने में इसको कितना टाइम लगेगा। तो वो अपन इसको स्मॉल टी लिख लेते हैं, ठीक है, टी डैश कर लेता हूँ इसको मैं। तो वो अपना लगेगा time equals to root two h. अब एच हो जाएगा अपना थ्री ट्वेंटी बाई फोर, है ना, अपॉन में जी। तो इसके लिए अपन इसको सॉल्व करेंगे तो अपना आंसर आ जाएगा four seconds will be our answer to this particular question.